हेलो दोस्तों नमस्ते अदाब सस्ट्यकाल कैसे हैं आप सभी तो आप सभी का आपके अपने चैनल इंडियन पोलियो मैन में बहुत-बहुत स्वागत है तो जैसे कि यह है आप देख सकते हो कि मुझे बिल्कुल ही है बगल में पास में मतलब दो कदम दूर ही जाना है उटके पैठना है पट्री पर क्योंकि खाना बना रहा है लेकिन मैं नहीं जा पा रही हूं क्योंकि आपको पता ही है कि मैं चलनी पाती ज्यादा तो मैं उठने की कोशिस कर रही हूं तो नहीं उठा जा रहा है मुझे सी क्योंकि फैट बहुत जादा हो गया और इतनी एक्सरसाइ है और देखना मैं दिखाऊंगे आपघो कि में मुझे चल के कि इतनी तुर जाना था और उस नम सुर्ज आए कि मैं खाड़ी मैं घ्ट कूर देख सकते हो हमारी जाना दे देख सकते हों से बहुत जड़ा डिफरेंट होती है और कुछ नार्मल लोगों हैं जो हमारी तुलन अपने आप birthday करते हैं लेकिन उचिन कहीं को नज्याद़ काम करते हैं जिस काम को हमें करने में बहुत टाइम लगता है और हमें एक सेकिंड में कर देते हैं उसी काम को और हमें बहुत ज़्यादर टाइम लगता है पर कोई बात नहीं हमारी लाइप है हमारे हिसाब से हमें जीना पड़ेगा तो यहां मैं स्कूल में हूँ आप सभी देख रहे हूं मैं आज बच्चों को बनाना सिखा रही हूं डोग आप देख सकते हैं एक गोला अपनी साइड छोड़के दो गोलों के बीच में मैंने इसका मुँ बना दिया आप देख रहे हो जैसे कि आपको दिख रहा होगा और अभी इस नुद राइन डॉफ कर दूंग जैसे मूचे होती है डोग को और अभी इसस तरह से मिला दोगी और आप देखना कि कितने इजी तरीके से बैठा हुआ जो डोग है वो बनके रेडी हो जाएगा इस ऐसे ही इजी डोइन देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि अब मैं समय समय पर ऐसी अपनी वीडियो लाती रहोंगी और बच्चे देखो कि अब मैं इन्हें बनाने के लिए यह दूंगी और आप दिखाऊंगी देखो कितना अच्छा बच्चों ने कोफी किया है बना दिया है इसे बहुत अच्छे से बच्चों ने बच्चे कोशिश करते हैं और बनाते भी हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है यह दूसरे बच्चे की है यह उससे भी जादा अच्छा बना है अब देखी रहे होगे बहुत अच्छे से उन्होंने बैठा बना दिया है अब यह और मैं आपको वीडियो दिखाऊंगी वह भी बहुत अच्छी है बनाई है बिच्चों ने ड्रॉइंग यह देख सकते हो